प्रतिसकर्ड कॉंग्रिस में विवाद की खबरे थमने का नाम नहीं ले रही है। पार्टि के कॉंग्रिस के राष्ट्य प्रवक्ता राधिका खेडा और कॉंग्रिस अंचाव अध्यक्ष प्रमुक सुशील आनन्शुक्ला के बीच विवाद अब सुर्खियों में है। उनके इस विवाद को लेकर डिप्टे सिया मरुन साफ का बयान सामने आया। उन्होंने का कि कॉंग्रिस के नेत्वी को कॉंग्रिस भवन में कॉंग्रिस के नेताओं से लड़ना पड़ रहा है। यहीं कॉंग्रिस के हालात हैं। अब ये बताना है कि कॉंग्रिस पार्टी में नावी सम्मान की क्या स्थिति है। अब वो कांगरेश पार्टी से ही लड़ रही है राधिका खेडा जी को जिस प्रकार से अपमान कांगरेश भवन में सहना पड़ा है तो कांगरेश की नेत्री को कांगरेश भवन में कांगरेश के निताओं से ही लड़ना पड़ रहा यह कांगरेश के हालात है अब यह बतात में है